Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। चलो स्टार्ट करते हैं आज हम लोग chemotherapeuticagents का नेक्स्ट लेक्चर, जहां हम लोग पढ़ने वाले हैं anti tubercular drugs and anti fungal drugs, ठीक है ना। तो टीबी, एंटी ट्यूबरकुलर, ट्यूबरकुलर मतलब एंटी टीबी है ना। टीबी को हम सब लोग जानते हैं अच्छे से कि टीबी एक खतरनाक बीमारी होती है, ठीक है। उसके खिलाफ कौन-कौन सी दवाइयां काम करेंगी, और फंगल, फंगल तो सब लोग वाकिफ हैं, दांत खाज खुजली, ठीक है। चलो स्टार्ट करते हैं। इसमें एक बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक आएगा बीच में, dots, जिसके ऊपर क्वेश्चंस भी आते हैं, ध्यान से सुनना, ठीक है। तो हम्म, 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 ओके, तो ट्यूबरक्लोसिस, ट्यूबर है ना, ट्यूबर का मतलब क्या होता है? गांठ, गांठ जैसी गोल गोल चीजें ना ट्यूबर पड़ जाती है तो ट्यूबरक्लोसिस कहा जाता है। Is a chronic granulomatous, granuloma मतलब दानेदार छोटी छोटी गांठें टाइप के ना। क्रोनिक मतलब बहुत, एक होती है एक्यूट तीव्र तेज, क्रोनिक मतलब बहुत लंबे समय से होती है ये disease and a major health problem in developing country. बेटा जो कंट्री डेवलप्ड हो चुकी हैं वो लोग ऑलरेडी इन चीजों से निजात पा चुके हैं। जैसे आज की तारीख में हम लोग पोलियो से मुक्ति पा चुके हैं, तो वैसे ही जो डेवलप्ड कंट्री है वो टीबी से मुक्त हो चुकी हैं। डेवलपिंग कंट्री है, मतलब जितना ज्यादा डेवलपिंग कंट्री में उतना नहीं है। क्लासिफिकेशन की बात करें तो यहाँ दो कैटेगरी आती है, फर्स्ट लाइन और सेकंड लाइन, जो मैं पहले ही समझा चुका हूं क्या होता है। फर्स्ट लाइन क्या है? These drugs have high anti tubercular efficacy as well as low toxicity are used routinely. ये फर्स्ट लाइन ड्रग, ठीक है ना, जब सबसे पहली चॉइस होती है। Then second line, these drug have either low anti tubercular efficacy और हायर टॉक्सिसिटी और बोथ। इनके कंपैरिजन में इनका जो एफिकेसी कम होती है, टॉक्सिसिटी, या फिर यूं कह लो कि इफेक्टिव अगर ज्यादा होंगे बट टॉक्सिसिटी ज्यादा होगी, ठीक है। And are used when first line drugs can not be used और टू सप्लीमेंट देम। हम सेकंड लाइन का इस्तेमाल तब करते हैं जब पहले फर्स्ट लाइन ड्रग का इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं या इसको सपोर्ट में दिया जाता है, ठीक है ना। तो क्लासिफिकेशन हमेशा की तरह फर्स्ट लाइन ड्रग और सेकंड लाइन ड्रग। इसमें आइसोनियाजिड, रिफैम्पिन, पायरीजीनामाइड, इथैम्ब्यूटॉल और स्ट्रेप्टोमाइसिन इंपॉर्टेंट है बेटा। ये टीबी का पूरा क्लासिफिकेशन ही इंपॉर्टेंट है और उसमें फर्स्ट लाइन ड्रग तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, सब पता होना चाहिए इसमें, इसके सारे ड्रग्स पता होने चाहिए, फिर बता रहा हूं मैं, ठीक है। नाउ फिर आता है सेकंड लाइन में फ्लोरोक्विनोलोन्स, जिसको हम लोग पढ़ चुके हैं क्या होते हैं, अदर ओरल ड्रग्स और इंजेक्टेबल ड्रग्स। तो इसके अंदर ऑफ्लॉक्सासिन, लीवोफ्लॉक्सासिन, मॉक्सीफ्लॉक्सासिन और सिप्रोफ्लॉक्सासिन जनरल हमारे पास क्या है, ये ये जनरल कैटेगरी के ऑल आर एंटीबायोटिक्स। ओरल में आ गया एथियोनी, एथियोनामाइड, प्रोथियोनामाइड, साइक्लोसेराइन, टेरिजिडोन, पैरामीनो सैलिसाइलिक एसिड पस, ये मार्क कर लेंगे इसे, ठीक है। रिफाब्यूटिन, रिफापेंटिन, देन इंजेक्टेबल पक्का याद रख लेना, इंजेक्टेबल का एक कैनामाइसिन, अमिकामाइसिन, ठीक है, ये दोनों इंपॉर्टेंट है। इंजेक्टेबल कौन से है, बट सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट ये drugs first line of choice. अगर कहीं पे भी किसी की टीबी की मर्ज चल रही होगी तो एक रैपर देखेंगे, एक, एक टैबलेट देखेंगे जिसके अंदर लगभग तीन से चार ड्रग का कॉम्बिनेशन होता है ये, ठीक है ना। अब डोज की बात करें तो डोज जो रहता है इसका बेटा थोड़ा सा वेरी करता है हर किसी का, समझने की कोशिश करें। आइसोनियाजिड है अडल्ट में मैक्सिमम कितना है, फाइव एम जी पर के जी है ना, यानी कि थ्री हंड्रेड एम जी। अब तुम लोग चाहो तो डेली डोज तक ही याद रखना, वंस वीक या टू टाइम्स वाला याद मत रखना, तुम लोग ये भी डेली वाला याद रख सकते हो या आगे याद रखना है। इसको हम लोग वंस अ वीक नाइन हंड्रेड एम जी हफ्ते में एक बार, या नौ सौ एम जी है ना, पंद्रह एम जी पर के जी हफ्ते में दो बार, या नौ सौ एम जी तोड़ करके हफ्ते में तीन बार, इस तरीके से दे सकते हैं, ऐसा कर सकते हैं। चिल्ड्रन की डोज अलग अलग डोज याद रखने की जरूरत नहीं है, एक एडल्ट की याद रख लोगे तो भी काम हो जाएगा। देन रिफैम्पिन, ठीक है, टेन एम जी पर के जी, सिक्स हंड्रेड एम जी, ठीक है, इसको हम लोग टू टाइम्स अ वीक दे सकते हैं और थ्री टाइम्स अ वीक दे सकते हैं। वंस इन अ वीक ये नहीं दी जाती है, ये भी नहीं दी जाती है, ठीक है, मतलब रिफैम्पिन नहीं दी जाएगी और बच्चों में भी वंस अ वीक नहीं दी जाती है। देन रिफाब्यूटिन की बात करें तो ये फाइव एम जी पर के जी, थ्री हंड्रेड एम जी है। तो ये इस तरीके से सारी डोज यहाँ लिखी हुई है, ठीक है। तो डोज को हमेशा की तरह जैसे मैंने कहा कोई भी दो या तीन डोज तुमको अच्छे से याद कर लेनी है, ठीक है। पायरिजिनामाइड में क्या है, एक्चुअली वेट डिपेंडेंट होता है, तो वेट के हिसाब से यहाँ डोज दे रखी है पायरिजिनामाइड की। ठीक इसी तरीके से इथैम्ब्यूटॉल, तो लगभग जो एक आम है यही डोज चलती है, ये डोज याद कर लेंगे। ज्यादातर आदमियों का वजन जो है वो छप्पन से पचहत्तर के बीच में ऑन एन एवरेज रहता है, ठीक है। इसी तरह यहाँ पे वाली डोज याद कर लेंगे, ज्यादा बेटर रहेगी। बात समझ में आ रही है। देन मॉक्सीफ्लॉक्सासिन की डोज आ जाएगी। तो डोज हमेशा की तरह मैंने कहा कोई भी जिसमें ज्यादा नहीं है, फर्स्ट लाइन ड्रग की डोज याद रखनी है तुम्हें। किसकी डोज याद रखनी है? फर्स्ट लाइन ड्रग की। उसके अलावा इन सब की याद रखने की जरूरत नहीं है। क्लियर? आगे आते हैं, नेक्स्ट आता है इंडिकेशन। तो क्या जो दवाइयां टीबी में दी जाती हैं टीबी के अलावा कहीं और भी इस्तेमाल हो सकती है? तो आंसर है यस, वो टीबी के अलावा एक तो टीबी में तो इस्तेमाल होंगी होंगी, लेप्रेसी में इस्तेमाल कर सकते हैं, निमोनिया में, गोनोरिया में, मेनिंजोकोकल मेनिंजाइटिस में, स्टेफाइलोकोकल एंडोकार्डाइटिस में जो हार्ट की लेयर की प्रॉब्लम है, और ऑस्टियोमाइलाइटिस में। तो तमाम तरह की प्रॉब्लम है जहां पर हम इन टीबी की दवाइयों का इस्तेमाल कर सकते हैं। कॉन्ट्राइंडिकेशन अगेन हमारे पास सेम है, बहुत ज्यादा इसमें नहीं है। Hyper sensitivity, concomitant administration of live bacterial vaccine, अगर बैक्टीरिया की वैक्सीन दी जा रही है जिसमें बैक्टीरिया जिंदा है तो नहीं देनी चाहिए, क्योंकि ये दवाइयां उसको किल कर देंगी। हेपेटिक डिसऑर्डर है तो नहीं देना है, रीनल इंपेयरमेंट तो नहीं देना है, अल्कोहल का इस्तेमाल साथ में ना करें, दिक्कत हो जाएगी। हिस्ट्री ऑफ सीजर डिसऑर्डर, जिसको सीजर की प्रॉब्लम रही है, सीजर समझते हो ना आप, बहुत अच्छे से हम लोग डिस्कस कर चुके हैं। मेंटल डिप्रेशन का कोई पेशेंट हो या सीवियर एंजाइटी और साइकोसिस का कोई पेशेंट हो तो उस केस में ये दवाइयां क्या रहती हैं, कॉन्ट्रा इंडिकेटेड, मतलब हम देना तो चाहते हैं बट बड़ी सावधानी से दी जाती हैं।
अब बेटा इसमें एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है जहां से क्वेश्चन उठ के आता है, dots. एक तो इसका फुल फॉर्म वन मार्क्स में, dots क्या है? Dots दवाई नहीं है, ठीक है, कुछ लोग dots को दवाई समझते हैं, ठीक है, dots दवाई नहीं है, dot is not a medicine, ये एक नाम है दवाई देने के तरीके का, दवा देने का तरीका नाम है। इसमें सिंपल सा कॉन्सेप्ट क्या है, डॉक्टर या हेल्थ केयर प्रोफेशनल या फार्मासिस्ट, नर्स, जो कोई भी, जिस किसी को भी रिस्पॉन्सिबिलिटी दी जाएगी, वो अपनी देखरेख में दवा देगा, जिससे कि कंफर्म हो सके कि पेशेंट एक भी खुराक छोड़े नहीं। बेटा टीबी का केस में क्या होता है, आपने अगर महीने भर लगातार दवा खाई है और एक दिन भी एक खुराक मिस कर दी तो आपका पूरा कोर्स शुरू से चलता है, क्योंकि लगातार खाने से क्या रहता है, बॉडी में एक खास कंसंट्रेशन इन दवाइयों का रहना चाहिए जिससे कि बैक्टीरिया पनप ना पाए। तो शुरुआत में वो सिस्ट भी बनाते हैं, यानी कि अपने आप को कवर कर लेते हैं। अगर दवाई का कंसंट्रेशन जरा सा भी लो हुआ तो तुरंत फैलना स्टार्ट कर देते हैं और फिर प्रोसेस पूरी स्टार्ट करनी पड़ती है। तो dots यहीं से एक आया क्योंकि जरूरी था ये। डायरेक्टली ऑब्जर्व्ड ट्रीटमेंट, यहां पे ट्रीटमेंट देख रेख में है, अपने हाथों से दवा खिलाई जाएगी, यस ऐसा होता है, ठीक है। और ऐसा ज्यादातर कहां होता है, गांव देहात के क्षेत्र में ज्यादातर रहता है, ठीक है। और एस का मतलब क्या आ गया, short course. Short course actually क्या होता था, पहले 18-18 महीने का कोर्स हुआ करता था टीबी का, ये जो हो गया ये 7 से 8 महीने के में कोर्स क्या है निपट जाता हमारा, ठीक है। तो डॉट का फुल फॉर्म याद रख लेंगे, डॉट बल्कि dots directly observed treatment short course means that, इसका मतलब क्या है, a trained health care worker, कोई भी trained health care worker, nurse, pharmacist, ठीक है, डॉक्टर कोई भी हो सकता है, और अदर डेजिग्नेटेड इंडिविजुअल, या ऐसा कोई इंसान जिसको ये जिम्मेदारी दी गई है, फैमिली मेंबर नहीं होगा, उसके अलावा कोई भी हो सकता है। Provides the prescribed TB drug, जो क्या करेगा, प्रोवाइड करेगा, खिलवाएगा एक तरह से, and watches the patient swallow every dose, और ये देखेगा कि पेशेंट ने हर एक डोज को निगल लिया है कि नहीं निगला है, जरूरी है ये, यही dots है। This is the definition. Dots कोई मेडिसिन नहीं है, it's a way of giving medicine, medicine देने का तरीका है, ठीक है। Dots, अब थोड़ी सी यहाँ dots के बारे में बातें कर ले, वैसे तो ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, इसके आगे इंपॉर्टेंट वाली चीज जो आएगी बताऊंगा, लेकिन dots के बारे में थोड़ा सा समझ लें और क्या क्या चीजें हैं। Dot is the most effective strategy, strategy मतलब होती है रणनीति, है ना, रणनीति सबसे इफेक्टिव रणनीति है available for controlling the TP, TB epidemic tumour, जो टीबी का एक बहुत बड़ा एपिडेमिक फैला हुआ है उसको रोकने का सबसे अच्छा तरीका यही है। Dots has 5 key component, इसके 5 कंपोनेंट होते हैं। Government commitment to sustain TB control activity, government का सबसे बड़ा रोल होगा, ठीक है, टू सस्टेन टीबी, जो टीबी कंट्रोल एक्टिविटी है वो सस्टेन मेंटेन करके रखे लगातार, उनमें कोई कमी ना आने दे। Case detection by sputum smear, है ना, जो पहले आता था कि क्या आपको 3 हफ्तों से ज्यादा खांसी है, अपना कफ बलगम चेक कराएं, है ना, अमिताभ बच्चन का ऐड आता था एक बड़ा अच्छा।
अब शायद इतना नहीं आता है, ठीक है, अब आता होगा तो दूरदर्शन पे आता है, आजकल दूरदर्शन देखता नहीं है कोई, ठीक है। तो कफ अगर आपको दो हफ्ते से तीन हफ्ते ज्यादा खांसी आ रही है और कफ है आपको, तो आपको स्पुटम, उस कफ को जांच कराने की जरूरत है। माइक्रोस्कोपी होती है उसकी अमोंग सिम्टोमेटिक पेशेंट्स, उनको सिम्टोमेटिक मतलब जो कफ भी आ रहा है और कुछ टीबी वाले लक्षण भी दिखाई पड़ रहे हैं। Self reporting to health service, ठीक है। तो इस तरीके से क्या हो रहा है, case detection by sputum smear, sputum smear microscopy, यानी कि यहां पर हम स्पुटम की माइक्रोस्कोपी करेंगे, किनकी, among symptomatic patients self reporting to health services, जो अपने आप को खुद सेल्फ रिपोर्ट कर रहे हैं कि भाई हमारे को तीन हफ्ते ज्यादा खांसी आ रही है और ये सब लक्षण हो रहे हैं, ठीक है, उनका डिटेक्ट करेंगे। स्टैंडर्डाइज ट्रीटमेंट रेजिमेन, एक स्टैंडर्ड ट्रीटमेंट चलाएंगे। रेजिमेन मतलब जो पूरी प्रक्रिया है ट्रीटमेंट की, सिक्स टू एट मंथ, यही है डॉट, छह से आठ महीने की। For at least all confirmed sputum smear positive cases, जितने भी पॉजिटिव केसेस हैं उन सबके लिए एक स्टैंडर्ड ट्रीटमेंट रेजिमेंट डिसाइड करेंगे with directly observe treatment, with directly observe treatment, जो खुद उनकी देखरेख में होगा, for at least the initial two month, कम से कम स्टार्टिंग के दो महीने में तो आपको उनके ऊपर नजर रखनी है, अपने हाथों से दवा खिलानी है कि खाओ, निगलो इसे। A regular uninterrupted supply of all essential anti TB drugs. चौथा इसका की जो ऊपर की पढ़ रहे हैं ना, पांच की है, ये ये सबसे इंपॉर्टेंट है कि हमें उसको देख रेख में रखना अपना। देन चौथा आता है कि टीबी की दवाइयां अनइंटरप्टेड अवेलेबल रहनी चाहिए। ऐसा नहीं कि भाई पेशेंट तो आया खाने के लिए, टीबी की दवाई नहीं है, ऐसा नहीं कर सकते। स्टैंडर्डाइज रिकॉर्डिंग, रिकॉर्डिंग होनी चाहिए, reporting system that allow assessment of treatment results, किन किन को दिया गया है, कितने पेशेंट है वगैरह वगैरह, हर टाइप की रिकॉर्डिंग रिपोर्टिंग होनी चाहिए for each patient and of the TB control programme overall. और कितने टीबी कंट्रोल प्रोग्राम वगैरह चल रहे हैं वो सारा रिपोर्ट और रिकॉर्ड मेंटेन रखना चाहिए, जिससे कि पता चलता है कितने केस आए, कितने ठीक हो गए और कितनी मात्रा में अभी ये फैला हुआ है, ठीक है। तो ये की एलिमेंट है। अब कह रहा है वाई यूज डॉट, हम डॉट का इस्तेमाल क्यों करें? तब देखो डॉट मैंने बताया डायरेक्ट ऑब्जर्व ट्रीटमेंट है, तो फायदा तो है, आप एक भी दवा को मिस नहीं करेंगे। हेल्थ केयर की जिम्मेदारी होगी, वो आपको फोन करेगा, कैसे भी कॉन्टेक्ट करेगा, भाई आओ अपनी दवा खाओ, ठीक है। We can not predict who will take medication as directed. हम अब कह रहा है हम ये प्रेडिक्ट नहीं कर सकते, मान लो ऐसे डॉक्टर मैंने दवा लिख दी, भाई जाओ खा लेना, अब क्या हम जानते हैं कि उसने दवा खाई ली है या उसी टाइम पे खाई है? तो कह रहा है we can not predict who will take medication, कौन दवाइयां लेता है एज डायरेक्टेड, जिस तरीके से निर्देशित है, जिस तरीके से कहा गया है, एंड हु विल नॉट, और कौन नहीं ले रहा है। People from all social classes, educational background, ages, genders and ethnicities can have problem taking medication correctly. People चाहे किसी भी सोशल क्लास का हो, लो, मिडल, हाई, कोई भी एजुकेशनल बैकग्राउंड हो, कितना ही पढ़ा लिखा क्यों ना हो, इवन हम खुद फार्मासिस्ट लोग भी कई बार दवाइयाँ प्रॉपर नहीं खाते हैं, किसी भी एज का हो, जेंडर का हो, किसी भी एथनिसिटी का हो, ठीक है, Can have problem taking medication correctly. मतलब कोई भी इंसान है किसी भी एथनिसिटी, मतलब चाहे वो किसी इस स्टेट का है, राजस्थानी है, गढ़वाली है, यूपी है, साउथ इंडियन है, नॉर्थ इंडियन है, कोई भी है, सबके साथ मेडिसिन लेने में, सही मेडिसिन लेने में दिक्कत है। हर कोई है तो इंसान ही ना सबके साथ। स्टडीज शोज, स्टडीज बताती हैं 86 से 90% ऑफ पेशेंट रिसीविंग डॉट, जिनको डॉट दी गई, रिसीव करी, complete therapy, DOT complete therapy compared to 61 for those who self administered therapy. कह रहा है जिन स्टडी बताती है कि जिन लोगों को डॉट के थ्रू थेरेपी दी गई उसमें से छियानवे, न, छियानवे से, ओ, सॉरी, छियासी से नब्बे परसेंट ने अपनी थेरेपी कंप्लीट कर ली, ठीक हो गया एक तरह से। लेकिन जो लोग खुद सेल्फ, खुद से हाँ ठीक है डॉक्टर साहब दे दो हम खा लेंगे, उसमें केवल 61% ही सही से ले पाए, बाकी सही से नहीं ले पाए। बात समझ में आ रही है? DOT help patient finish TB therapy as quickly as possible. DOT अब अंडर निगरानी में हो, डॉट में, डॉट का मतलब ही हो गया, ठीक है ना, डायरेक्ट अंडर ऑब्जर्वेशन है वो, ठीक है, तो वो जल्दी से जल्दी ठीक होता है, क्विक ठीक होगा विदाउट अननेसेसरी गैप्स, उसमें कोई गैप भी नहीं होता है। DOT help prevent TB from spreading to other, इसकी हेल्प से टीबी को फैलने से भी रोका जाता है, उसको पूरी निर्देश दिए जाते हैं कैसे रहना है, क्या खाना है, कि बर्तनों को कैसे रखना है ना, तमाम चीजें होती हैं, कफ होता है, कफ किसी के ऊपर नहीं करना, तमाम चीजें होती हैं इसके अंदर। DOT decrease the risk of drug resistance resulting from erratic और इनकम्प्लीट ट्रीटमेंट। अब पता चला आपने आज गोली खाई, फिर दो दिन बाद खा ली, फिर चार दिन खाई, फिर एक दिन नहीं खाई, इससे क्या रेजिस्टेंस क्रिएट हो जाता है बैक्टीरिया के अंदर, फिर दवाइयां असर नहीं करती हैं। और डॉट के थ्रू दवाइयां खा रहे हो, डॉट प्रोसेस के थ्रू, तो क्या है, लगातार खा रहे हो तो रेजिस्टेंस क्रिएट होने का चांस ही नहीं बनता है। DOT decrease the chance of treatment failure, यहाँ पे फेलियर होने के चांस और रिलैप्स यानी कि वापस से बीमारी को उठने की जो चांसेस है, संभावनाएं हैं, वो कम हो जाती हैं, फेलियर होने के चांस कम हो जाते हैं, इसीलिए हमको डॉट का यूज करना चाहिए। आगे आते हैं, who can deliver DOT, DOT कौन दे सकता है? तो अब बात यह भी आती है, जैसे अभी सवाल उठा होगा, सर dots एक एक इंसान को कौन देगा, क्या इतने सारे डॉक्टर्स हैं? तो सुनो बात को अब, ठीक है। अ नर्स और सुपरवाइज्ड आउटरीच वर्कर, आउटरीच वर्कर जिसको सुपरवाइज, आउटरीच मतलब दूर दराज के वर्कर है। मान लो हर एक गांव से चार पांच लोगों को लिया गया, जैसे आज के टाइम पे तुम लोग देख रहे होगे गांव देहात में जैसे आशा लोग होती हैं, तो वहां से चार पांच लोगों को वॉलंटरी लिया जाता है, उनको बताया जाता है कि आपके गांव में कितने पेशेंट है, आपकी जिम्मेदारी है उनको ठीक से देखना, समझे? तो इस तरीके से होता है। आउटरीच वर्कर जो दूर दराज के वर्कर हैं, from the patient's county public health department normally provide DOT. जो पेशेंट के काउंटी मतलब पेशेंट के एरिया के लोग होते हैं उनको ट्रेन किया जाता है, बताया जाता है, तो फिर जो पेशेंट के एरिया में होगा बताया जाएगा अच्छा तुम यहाँ पे एरिया हो, तुम्हारे ये फला फला आदमी है, उसको बोला जाएगा ये पेशेंट को टीबी है, तुम्हें इसको डॉट थेरेपी देनी है, ठीक है ना। दवाई तो वही रहती है जो ऊपर हमने पढ़ी, लेकिन DOT under observation.
ठीक है, डायरेक्ट ऑब्जर्व ट्रीटमेंट है हमारा। In सब situation it works best for clinics, home care agencies. ये कई बार बहुत अच्छा काम करता है अगर आप क्लिनिक के ही पास में हैं, होम केयर एजेंसी, कुछ एजेंसी ऐसी हैं कि अच्छा टीबी है तो घर पे आ करके टाइम पे वो पर्टिकुलर बंदा पहुंचेगा और आपको कहेगा आप गोली खाइए, ठीक है। Correctional facilities, treatment centre, school, school में भी कई बार होता है कि अच्छा इस बच्चे को टीबी है तो स्कूल में टीचर की जिम्मेदारी होगी, आया है तो बच्चे को देखेगा कि हाँ गोली खाई है कि नहीं खाई है। एम्प्लॉयर्स, ठीक है, and the other facility employer मतलब जहां पे बंदा ऑफिस में काम कर रहा है, provide DOT under the guidance of the local health department. तो ये इस तरीके से पूरी टीम होती है, मतलब पूरी सोसाइटी का रोल रहता है यहाँ पर, ठीक है। प्रॉपर हेल्थ वर्कर्स तो काफी कम है, लेकिन पूरी सोसाइटी का रोल रहता है। Now family member should not be used for DOT, DOT provider must remain objective, ठीक है ना। तो फैमिली मेंबर इसमें नहीं हो सकते, और डॉट के जो प्रोवाइडर्स होते हैं मस्ट रिमेन ऑब्जेक्टिव, मतलब ऑब्जेक्टिव उनका फोकस केवल वही पेशेंट है, ऑब्जेक्टिव एकदम, ठीक है ना। हम कहते हैं ना ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, बस वही, उसके अलावा और कुछ नहीं। For complex regimen including IV और I one I am medication और ट्वाइस डेली डोजिंग। अब कॉम्प्लेक्स हो गया, जब दिन में एक बार है तो, तो ठीक है, चलो एक बार आया बंदा उसने बता दिया, लेकिन अगर आईवी I am injection लग रहा है मस्कुलर में, दिन में दो बार गोली खानी है, ठीक है। होम केयर एजेंसी में प्रोवाइड डॉट और share responsibility with the local health department. तो ऐसी सिचुएशन में क्या होता है, जो हेल्थ केयर एजेंसीज होती हैं, होम केयर एजेंसी जो घर पे जाकर के आपको सर्विस प्रोवाइड करवाती हैं, वो क्या करती हैं, रिस्पॉन्सिबिलिटी शेयर करती हैं और लोगों की हेल्प करती है। If resources for providing DOT are limited, अगर डॉट प्रोवाइड करवाने के लिए रिसोर्सेज, संसाधन, इंसान कम पड़ रहे हैं, priority should be given to the patients most at risk. तो उन पेशेंट्स को प्रायोरिटी दी जाती है जिनको ऊपर, अ, टीबी का असर होने, टीबी के असर की वजह से जान जाने का खतरा सबसे ज्यादा है, तो उनको फिर प्रायोरिटी दी जाती है, उनको फिर वो वाले प्रोवाइडर्स पहले देखेंगे, बाकियों को कहेंगे भैया आप खुद खाइए, ठीक है ना। ये तमाम बातें हमने सीखी। अब डॉट के पास यहां से क्वेश्चंस, क्वेश्चंस यहां से आएंगे बेटा तुम्हारे पास, ठीक है ना, यहां से क्वेश्चन आते हैं। डॉट थेरेपी के दो फेज होते हैं। पहला फेज होता है इनिशियल फेज, इंटेंसिव फेज, यही होता है बस, यहां पे अगर तुमने पकड़ बना ली तो काम हो गया। स्टार्टिंग के दो से तीन महीने होते हैं, it is initial, it is initial two three month of treatment. Starting के दो से तीन महीने का ट्रीटमेंट होता है, and under direct supervision of health worker और ट्रेंड पर्सन। ये दो तीन महीने वो डायरेक्ट आपको देखेगा कि एक एक खुराक आप खा रहे हो, बल्कि कहे कि अपने हाथ से दे और कहे खाओ तो वो खाएगा। कंटिन्यूअस फेज, तो पहला हो गया इंटेंसिव फेज शुरुआत का, फिर है कंटिन्यूअस फेज, फिर ठीक है अगले चार पांच छह महीने आप खाइए, अब कोई दिक्कत नहीं है। Next four to six month of treatment, starting में दो से तीन निकल गए, फिर अगले चार से छह महीने। In this the multi blister combi pack with drug for one week is given, एक एक हफ्ते के लिए दिया जाएगा, फिर देखा जाएगा अच्छा पूरा एक हफ्ते बाद आके दोबारा लो, जिससे कि नजर में रहोगे आप खा रहे हो। Of which the first dose is taken under supervision, ठीक है, इस तरह का कॉम्बी ब्लिस्टर पैक रहता है। इसकी पहली डोज जो होती है वो जो देता है वो अपने सामने खिलवा देता है और फिर कहता है कि बाकी आप पूरे हफ्ते खाना, फिर हफ्ते भर आके फिर आना, फिर दवाई ले आना, ठीक है ना। इस तरह कॉम्बी ब्लिस्टर पैक का रहता है एक तरह का कॉम्बी ब्लिस्टर है ना, कई सारी दवाइयों का एक पैक को कॉम्बी ब्लिस्टर पैक कहा जाता है, ठीक है। अब ये सारी बातें हो गई, दो फेज समझ ली हम लोगों ने। अब हमको समझना है dots का रेजिमेन, dots रेजिमेन, ठीक है ना। रेजिमेन मतलब एक तरह का जो उसका पूरा प्रोसेस है, उसके अंदर क्या-क्या चीजें आती हैं। अब देखो यहां पे कुछ कोड्स मिलेंगे। एच का मतलब है आइसोनियाजिड ड्रग, आर का मतलब है रिफैम्पिसिन ड्रग, जेड का मतलब है पायरिजिनामाइड ड्रग, ई का मतलब है इथैम्ब्यूटॉल ड्रग और एस का मतलब है स्ट्रेप्टोमाइसिन। ये इंजेक्टेबल होता है, अगर स्ट्रेप्टोमाइसिन साथ में चल रही है तो वो इंजेक्टेबल चलेगी, अदरवाइज नहीं चलेगी। अब क्या रहेगा, तुमको जब डॉट का डब्बा मिलता है ना, उसके ऊपर इस तरह की कोडिंग रहती है, two Z R Z E H R Z E three, ये समझ में नहीं आती है, क्वेश्चन आ सकता है यहां से, ठीक है ना। तो जो स्टार्टिंग का टू होता है वो बताता है कि आपको दो महीने के लिए खानी है क्या, H R Z E, H R Z E, ये आपको दो महीने लेनी है और तीन, three times in a week, हफ्ते में तीन बार लेनी है। तो इस तरह की कोडिंग रहती है। ये कोडिंग क्लियर हो गई, ठीक है। अब आगे आते हैं। अब जो dots है, dots के अंदर तीन कैटेगरी आती है, वन टू एंड थ्री। अच्छा, ये थ्री वाली कैटेगरी, वन टू और एक कैटेगरी थ्री, ठीक है ना। पहली है रेड कैटेगरी, पहली कौन सी कैटेगरी है, रेड। ओके, आगे पूरे बोर्ड पे दिख रहा है, ओके। पहली कैटेगरी है रेड, दूसरी है ब्लू, तीसरी है ग्रीन। तो कैटेगरी का मतलब पेशेंट के अकॉर्डिंग कैटेगरी है। अगर पेशेंट पॉजिटिव पाया गया है, उसके बलगम में पाया गया कीटाणु, और दूसरी पहली कंडीशन कि वो पॉजिटिव पाया गया है या पॉजिटिव पाया गया है बट साथ साथ में सीरियसली और सॉरी नेगेटिव है, क्या है स्पुटम में भी तो मैं तो नेगेटिव है बट बहुत ज्यादा बीमार है, यानी कि ऐसा हो सकता है कि बैक्टीरिया शो नहीं हो रहा है उस स्पुटम में, लेकिन बहुत ज्यादा जबरदस्त बीमार है, या एक्स्ट्रा पल्मोनरी है, लंग्स का नहीं है इन्फेक्शन, लंग्स में टीबी नहीं है, टीबी कहीं भी हो सकती है पूरी बॉडी में बेटा, ठीक है ना। तो लंग्स में टीबी नहीं है, कहीं और टीबी है बट बहुत ज्यादा बीमार है। ये तीन कैटेगरी, स्पुटम पॉजिटिव है तो रेड बॉक्स, स्पुटम नेगेटिव है लेकिन बहुत जबरदस्त बीमार है, और एक्स्ट्रा पल्मोनरी टीबी पाई गई है साथ साथ में बहुत ज्यादा बीमार है, तो रेड कैटेगरी के अंदर आ जाएगा। अब अगर थर्ड कैटेगरी देखते हैं, फिर आते हैं सेकंड पे। स्पुटम स्मीयर नेगेटिव है एंड नॉट सीरियसली इल, एक तो नेगेटिव हो गया बट साथ साथ में सीरियसली इल नहीं है, extra pulmonary and not seriously ill, ठीक है। तो ये ऊपर वाली कंडीशन के अपोजिट हो जाते हैं। तो यहां पर क्या है, ये ग्रीन डब्बा मिलता है इसको। और तीसरी कंडीशन है कि जो आपका चल रहा था फेल हो गया, मतलब टीबी आप खा रहे थे डोज, फिर आपको टीबी दोबारा आ गया, यानी कि वो फेल हो गया, ठीक है, आपने डिफॉल्ट कर दिया, प्रॉपर दवाइयां नहीं खाई है, ये रिलैप्स, वापस से बैक मार रही है टीबी आपको। इन तीनों कंडीशन में ब्लू कैटेगरी में आप आ जाते हो, यानी कि कलर का बॉक्स कैसा रहेगा, ब्लू रहेगा। ये कलर क्या डिसाइड कर रहे हैं, कलर कुछ डिसाइड नहीं कलर कर रहे हैं, कलर डिसाइड करते हैं आपका रेजिमेन। रेजिमेन मतलब आपका कोर्स, दवाइयों का कोर्स कैसा रहेगा। तो अगर पहली कैटेगरी रेड वाला है तो उसमें इनिशियल दो महीने के लिए क्या चलेगा, एच आर जेड ई, ठीक है। फिर next four to six month क्या चलेगा, यानी कि इनिशियल फेज, यहाँ फेज लिख देता हूं मैं, इनिशियल फेज ये रहेगा दो से तीन महीने के लिए, और कंटिन्यूस फेज चार से छह महीने के लिए आपको ये चलने वाली है। अगर आपकी कंडीशन कैटेगरी टू में आती है तो पहले दो महीने ये चलेगी, फिर एक महीने तीस ये चलेगी, और उसके बाद पांच महीने ये चलने वाली है आपकी दवा एच आर ई। और अगर याला केस है तो स्टार्टिंग के दो महीने ये चलने वाली है, फिर नेक्स्ट चार महीने यानी कंटिन्यूस फेज में ये चलने वाली है। बात समझ में आ गई है, क्लियर हो गई है बातें। तीन कैटेगरी रेड ब्लू ग्रीन, इसमें मेन ये रहेगा टाइप ऑफ पेशेंट, पेशेंट का टाइप कैसा है, स्पुटम पॉजिटिव है, स्पुटम नेगेटिव है बट सीरियसली इल नहीं है, एक्स्ट्रा पल्मोनरी है, सीरियसली इल नहीं है, ओ सॉरी इसमें सीरियसली इल है, सॉरी इसमें सीरियसली इल है, इसमें सीरियसली इल नहीं है, ठीक है। अब क्या है ड्यूरेशन इन मंथ, छह महीने, ये आठ महीने का, ये छह महीने का, क्योंकि ये आठ महीने का क्यों हो गया, क्योंकि यहाँ पे दोबारा से आया है। प्लस टेस्ट एट मंथ, हर दो दो महीने में, यहाँ पे तीन तीन महीने में आपको क्या करते रहना है, अपने स्पुटम को चेक कराते रहना है। यही है dots रेजिमेंट। dots रेजिमेंट आएगा तो ये बता देना, मतलब ये टेबल आपको याद कर लेनी है, ओवरऑल बात खत्म। dots को लेकर कुछ भी क्वेश्चन आ जाए, ठीक है, आपको dots का डेफिनेशन जो मैंने ऊपर बता दी होती क्या है, और dots रेजिमेंट क्वेश्चन आएगा तो यही आएगा, यही सब लिख करके और ये टेबल बना दोगे तो dots वाले क्वेश्चन अगर पांच नंबर में भी आता है तो वो कवर अप हो जाएगा। क्लियर है, बात समझ में आ गई? और हमारा anti tubercular drugs खत्म हो जाते हैं। क्लियर? आते हैं एंटी फंगल पे। नाउ एंटी फंगल हम सबको पता है, दांत खाज खुजली, वो एंटी फंगल हो गया। These drug used for superficial deep यानी कि सिस्टेमिक, ऐसा भी हो सकता है कि सुपरफिशियल और साथ साथ में सिस्टेमिक फंगल इन्फेक्शन, यानी कि दवाई खाएंगे और हमारे ब्लड में जाएगी, है ना, फंगस वगैरह की या इन्फेक्शन की दवा खाते हैं हम लोग। तो इसकी अब ये क्लासिफिकेशन है, थोड़ा सा लंबा चौड़ा क्लासिफिकेशन है, याद करना पड़ेगा। याद करना तरीका क्या है, भूल गए तो फिर बता दूं मैं। सबसे पहले क्या याद करोगे, अच्छा पहली कैटेगरी क्या है, पहले तो ये याद करो कि इसके अंदर कैटेगरी क्या क्या है, एंटीबायोटिक, एंटी मेटाबोलाइट, एजोल्स, अच्छा दूसरा और तीसरा, चौथा क्या है, एलिल अमीन, और पांचवा क्या है, टॉपिकल एजेंट। बस पहले ये याद करना। अच्छा क्या था पहले हमारे पास, एंटीबायोटिक था, एंटी मेटाबोलाइट था, एजोल था, एलिल अमाइन था, टॉपिकल एजेंट था, ये तीन पांच कैटेगरी आती हैं, ठीक है ना। अब कैटेगरी के अंदर कैटेगरी है तो वो याद कर लो, अदरवाइज इसका एक और सॉल्यूशन है, मत याद करो, यहां सीधा एग्जांपल दो।
एम्फोटेरिसिन बी, ग्रीसोफल्विन और माइकाफंजिन या कैस्पोफंगिन। एक एक उठा के यहाँ पे एक दो तीन, सीधा एंटीबायोटिक के अंदर ये तीन डाल दो, ये कैटेगरी डालो मत, लेकिन कैटेगरी कई बार क्या है, कैटेगरी से क्वेश्चन आ जाता है बेटा, तो इसलिए याद कर लोगे तो अच्छा है, अदरवाइज क्लासिफिकेशन में सीधा कैटेगरी डाल दोगे, इसके अंदर एक ही आ गया, ठीक है। फ्लूसाइटोसिन, एजोल के अंदर इमिडाजोल और ट्राइडाजोल मत लिखो इसके, मत इसकी कैटेगरी करो, डायरेक्ट यहाँ पर डाल दो क्लोट्राइमोक्साजोल, कीटोकोनाजोल और फ्लूकोनाजोल, एक दो तीन, यहाँ पे तीन एग्जाम्पल आ जाएंगे। इस तरीके से भी कर सकते हो, सिंपल हो जाएगा। तरीका मैं पहले ही बता चुका हूँ, ये फिर बता रहा हूँ, फर्स्ट ईयर में बताया था, शायद भूल गए हो तुम लोग, क्योंकि जब मैं फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री पढ़ा रहा था, और अब भी बता रहा हूँ क्लासिफिकेशन आते हो तो डायरेक्ट ये क्लास की सब क्लास तोड़ने की जरूरत नहीं है, यहाँ सीधा एग्जाम्पल दे दो। एलाइलमीन एक ही टर्बिनाफिन बेटा याद रखनी पड़ेगी, टर्बिनाफिन इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे एम्फोटेरिसिन बी इंपॉर्टेंट है, टिक मारे हैं वो बेटा इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर इकोनाजोल, क्लोट्राइमोक्साजोल, मिकोनाजोल, ठीक है ना। देन यहाँ पे अगर हम लोग आए, टर्बिनाफिन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, फ्लूकोनाजोल, इट्राकोनाजोल बहुत ज़्यादा चलती हैं दवाइयाँ, कीटोकोनाजोल बहुत चलता है, कीटोकोनाजोल शैम्पू आता है अपना, बालों में लगता है। यहाँ पे टोलनाफिटेट एंड बेंजोइक एसिड, ठीक है, यहाँ पे टॉपिकल एजेंट है, ये कोई भी एक याद है, अनडेसाइलिनिक एसिड, ठीक है। तो क्लासिफिकेशन याद करने का तरीका बेटा ये याद करना पड़ेगा यहाँ पर, और कोई दूसरा तरीका है नहीं, तो याद तो करना ही पड़ेगा। और अगर मैंने जैसे कहा कि क्लासिफिकेशन अगर तुम्हें फर्स्ट ईयर वाली याद है वो भी लिख सकते हो, और फर्स्ट ईयर वाला फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री को सामने रखो, वहाँ जो सीखा अब यहाँ जो सीख रहे हो दोनों को मर्ज करो, तो चीज़ें बहुत अच्छे से और जल्दी जल्दी समझ में आएंगी। डोज जैसे जैसे कहा, जो तुमको पसंद हो वो तीन चार डोज अपने याद कर लोगे, ठीक है। Amphotericin B can be administered orally है ना, इसको ओरली देते हैं, पचास से सौ M G Q I D for intestinal moniliasis. देखो मैंने यहाँ पर एक और चीज मेंशन कर दी है, इंडिकेशन मोनोलियासिस में, ऑल्सो टॉपिकली फॉर वेजिनाइटिस में, ओटोमाइकोसिस में, साथ साथ में इंडिकेशन भी है कहां कहां पर यूज हो रहा है, ठीक है ना। देन निस्टैटिन मोनोलियन वेजिनाइटिस में वन लाख यू टैबलेट आती है, उसका इस्तेमाल होता है, to be inserted twice daily, दिन में दो बार इंसर्ट करना है, ठीक है ना। देन कैस्पोफंजिन डोज कितनी, सत्तर M G loading dose, infused IV over one hour followed by fifty M G IV daily, ठीक है, वो मेंटेनेंस डोज हो जाएगी पचास एम जी, ठीक है। मेरे ख्याल से डोजिंग का तो सीख पढ़ते आ रहे हो, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। तो इसमें जब बता दूं, amphotericin, griseofulvin, clotrimazole, econazole, fluconazole. Fluconazole सब जानते होंगे, डेढ़ सौ एम जी टैबलेट खाई भी होगी सबने, मैंने भी खाई है, ठीक है। देन टर्बिनाफिन, जो टिक मारी है इनको अच्छे से, इनको प्रायोरिटी पर रखना, ठीक है ना, इंपॉर्टेंट है। इंडिकेशन कहाँ कहाँ इस्तेमाल होगा मैंने बीच में लिखी हुई हूँ हर जगह, जितनी भी प्रकार की एंटी फंगल बीमारियां मैंने फर्स्ट ईयर में करवाई हैं वो सब एक तरह से लिख दो। कैंडाइडियासिस, कोकिडाइड, Coccidioidomycosis, aspergillosis, blastomycosis, otomycosis, leishmaniasis, superficial ringworm, ringworm हो गया अपना लो, एथलीट फुट, रिंगवॉर्म, अच्छा ये सुपरफिशियल है, रिंगवॉर्म है, oropharyngeal candidiasis, vaginal candidiasis, systematic fungal infection, blood में हो जाता है फंगल इन्फेक्शन। तो ये सारे इन्फेक्शन मैंने फर्स्ट ईयर में कराए हैं, अगर याद हो तो वही लिख दो, कोई टेंशन नहीं उधर की, ठीक है ना। कॉन्ट्रा इंडिकेशन बच्चों वाला खेल हो गया, hyper sensitivity, pregnancy, lactation, renal, hepatic, skin disorder. Skin disorder कई बार होता है तो एक दवा दूसरी स्किन डिसऑर्डर को बढ़ावा दे देती है, ठीक है, क्लियर है। चलें आगे, ये तो आसान था, अरे वाह, चैप्टर लेक्चर फिनिश हो गया, गुड, ठीक है ना। तो यहाँ पे इस लेक्चर में dots थोड़ा सा इंपॉर्टेंट था जो हमें समझना था, तो छोटा सा लेक्चर था। करना क्या है सबको पता है, पीडीएफ का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, मेरा नंबर है, उसके अलावा ऐप का यूज कर सकते हो, ठीक है ना, बहुत से बच्चे इसका यूज कर रहे हैं। और सबसे जरूरी चीज क्या है, पढ़ना है, रिवाइज करना है। All the best.